हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके ही चैनल Fantasy Doctor में एक बार फिर से। जो मैच हम इस वीडियो में कवर करने जा रहे हैं वो होने वाला है यहाँ पे TRC vs MTC के बीच जो मैच होने वाला है। इस मैच की वीडियो वीडियो इंपॉर्टेंट रहेगी क्योंकि दोनों ही टीम्स का फर्स्ट मैच है। मैं आपको प्रॉपर कंप्लीट स्टैट्स देने वाला हूँ हर एक प्लेयर का और वेदर न्यूज़ बताने वाला हूँ कि रेन होने वाले है या नहीं, तो उसके अकॉर्डिंग इन्वेस्टमेंट कैसे करनी है। तो उससे पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो आपको हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना बहुत जरूरी है, जिसका नाम है Fantasy Doctor. आपको स्क्रीन पे नाम लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा, सेम नेम से हमारा टेलीग्राम चैनल अवेलेबल है। पर आपको हमारे टेलीग्राम के जो रियल और ओरिजिनल चैनल है उससे कैसे जुड़ना है, आपको करना क्या है कि वीडियो के नीचे जहां कमेंट करते हो वहां आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे ही उस पर क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, then उसको आपको ज्वाइन कर लेना है। तो ध्यान रखना है, अगर आपको हमारे टेलीग्राम के सही और ओरिजिनल वाले चैनल के साथ जुड़ना है तो आपको लिंक का ही यूज़ करना पड़ेगा जो आपको वीडियो के नीचे कमेंट में दिया हुआ है, सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक। तो ध्यान रखना टेलीग्राम चैनल से जुड़ना कैसे है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल बात करें दोनों ही टीम का फर्स्ट मैच है, आपको मैं हर एक प्लेयर के बारे में स्टैट्स देने वाला, अभी स्टैट्स कब के देने वाला हूँ आपको पता हो तो अभी इसी साल मार्च और अप्रैल के आसपास इनका टूर्नामेंट हुआ था, उसमें जो जो प्लेयर्स खेले थे उनके सबके स्टैट्स देने वाला हूँ और ऑलमोस्ट 80% प्लेयर के स्टैट्स आपको मैं देने वाला हूँ। और फिलहाल बात की जाए इस मैच में इन्वेस्टमेंट कैसे करनी है, मैं बोलूँगा कि इन्वेस्टमेंट इस मैच में कम करना, क्योंकि इसका रीज़न दो है। पहला रीज़न ये है कि फर्स्ट मैच है और दूसरा रीज़न ये है, सबसे बड़ा रीज़न कि रेन के चांस बताए जा रहे हैं, जिसके कारण मैच छोटा हो सकता है। तो ध्यान रख के चलना। मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि एटलीस्ट आप दो ग्रैंड लीग की टीम डाल डाल देना और स्मॉल लीग में तभी इन्वेस्टमेंट करना जब टॉस हो जाए, तो टॉस के बाद स्मॉल लीग में इन्वेस्टमेंट करना। अदरवाइज अगर टॉस नहीं होता, वो मैं आपको टेलीग्राम पे बता दूंगा। बाकी अगर टॉस नहीं होता तो इन्वेस्टमेंट को स्मॉल लीग में तब तक ज़्यादा मत करना, बाकी ग्रैंड लीग पे ज़्यादा फोकस रख के चलोगे तो बेटर रहेगा इस मैच में। बाकी अगर बात की जाए जो वेन्यू रहने वाला है वो है सनातन धर्म Cricket ग्राउंड, केरला का ग्राउंड है। बाकी अगर बात की जाए तो वेदर के बारे में बता चुका, जैसे कि रेन के चांस बताए जा रहे हैं, रेन के चांस हाई है, तो कहीं ना कहीं छोटा मैच हो सकता है और मे बी अबेंडेंट भी हो सकता है। बट आपको एटलीस्ट दो ग्रैंड लीग की ट्राई टीम करनी, क्योंकि यही मैचेस होते हैं ऐसे जहां फिर बहुत लोग इग्नोर करने के लिए जाते हैं, बट हम वहाँ ग्रैंड लीग विन कर सकते हैं। तो इस चीज़ को ध्यान रख के चलना। देखो हर प्लेयर के बारे में स्टैट्स देने वाला हूँ। जी पाई के बारे में बात करें, इसके स्टैट्स अवेलेबल है, बट मैंने सिर्फ ऐसा नाम लिखा क्योंकि विकेट कीपर है। होप करते कि आपको बैटिंग करते हुए नजर आएगा। बाकी जो ये मार्च के अराउंड जो टूर्नामेंट हुआ था उसमें ये नहीं खेला था। बाकी अब्दुल बसीत करके बारे में बात करें, ये लॉयंस के लिए खेला था मार्च वाले टूर्नामेंट में, 11 मैचेस में तीन सौ इक्यावन रन बनाए थे और ग्यारह एक विकेट भी लिया था। बॉलिंग में part time bowler, regular bowler नहीं है और बहुत अच्छा बैट्समैन है। ग्यारह मैच में साढ़े तीन सौ रन बनाए, तो कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट बनता है, इसको मिस मत करना टीम से। इवन वाइस कैप्टनसी के लिए एक अच्छे पिक बन जाता है। अब ए एम एस की बात करें, अजनीश एम एस के बारे में, जिसने बारह मैचेस में दो सौ बहत्तर रन बनाए थे और एक विकेट इसने भी लिया। ये खेला था ईगल्स की टीम के लिए। बाकी एस सुरेश ने मारे थे पैंथर्स के लिए खेला था, ग्यारह मैच में दो सौ तिरालीस रन मारे थे। तो कहीं ना कहीं देख पा रहे हो कि काफ़ी अच्छी बैटिंग इन तीनों बैट्समैन ने की है, खासकर से बसीत ने बहुत अच्छी बैटिंग करी है, देन ए एम एस ने, देन यहाँ पे है सुनील सुरेश। बाकी बात करें सचिन सुरेश, सचिन सुरेश। बाकी बात करें आते हैं यहाँ पे वी नाइन आर के बारे में, ये टाइगर्स के लिए खेला था, दस मैच में दो सौ बयालीस रन इसने मारे। तो बैटिंग तो इसने भी अच्छी की। और आपको विकेट कीपिंग में आपको दो प्लेयर दिखाई दे रहे होंगे, एस सुरेश और यहाँ पे वी नाइन आर. बट अगर देखा जाए तो वी नाइन आर ने एक मैच कम खेला और यहाँ पे ऑलमोस्ट उतने ही रन मारे जितने एस सुरेश ने मारे। तो देखोगे तो अगर इन दोनों में से एक पिक करना हो तो मैं आपको नैनार पिक करने के लिए बोल सकता हूँ। बाकी ए ऋषभ पी एन के बारे में बात करें, जो टस्कर्स की टीम के लिए खेला था, नौ मैचेस में सोलह विकेट्स निकाले थे। तो कहीं ना कहीं टीम का लीडिंग विकेट टेकर बॉलर है और मैं बोलूँगा टीम के लिए इंपॉर्टेंट बनता है विकेट कीपिंग सेक्शन में, वो बॉलिंग सेक्शन में। बाकी है जे पेरियाल के बारे में बात करें, ये खेला था पैंथर्स के लिए, इसने आठ मैच में बैटिंग से पंद्रह रन मारे और साथ ही साथ बारह विकेट्स लिए। तो कहीं ना कहीं पेरियाल, पेर, पेरियाल बहुत इंपॉर्टेंट बनता है, पेरियल, तो कहीं ना कहीं इसको पिक करना है। बाकी है एम निधीश, ये बहुत इंपॉर्टेंट बनता है क्योंकि इनके स्टेट लेवल का प्लेयर और बहुत बढ़िया बॉल मतलब बॉलर है। सात मैच इसमें बैटिंग से पैंतालीस रन स्कोर किया और बॉलिंग में दस विकेट निकाले। तो कहीं ना कहीं सबसे बेस्ट बॉलर यहाँ पे ऋषभ और एम निधीश रह सकते हैं आपके लिए। बाकी परियाल ने भी आठ मैच में बारह विकेट निकाले। तो इनकी टीम के जो ये प्लेयर्स है देख पा रहे हो कि इन्होंने ऑलमोस्ट सब प्लेयरों ने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करा और सारे प्लेयर ए लेवल के प्लेयर है। तो कहीं ना कहीं इनमें से एटलीस्ट आपको पाँच से छः प्लेयर जरूर ट्राई करने हैं। बाकी एन बाबू जो पैंथर्स के लिए खेला था, इसने सात मैच में सिर्फ पाँच विकेट निकाले, तो उतना इंपॉर्टेंट मुझे नजर नहीं आया जितने सारे प्लेयर्स इंपॉर्टेंट नजर आते हैं। बाकी ये जो प्लेयर्स आपके स्टैट्स अवेलेबल नहीं है इनके, क्योंकि ये लास्ट टूर्नामेंट जो हुआ था मार्च के आसपास, उसमें ये प्लेयर्स नहीं खेले थे। तो अगर इनमें से कोई खेलता भी है तो हमारे पास ऑलरेडी बहुत सारे अच्छे प्लेयर्स अवेलेबल है, तो कहीं ना कहीं अगर इनमें से कोई प्लेयर खेलता है हम उसको ड्रॉप करना चाहे तो ड्रॉप कर सकते हैं, क्योंकि जो दूसरी टीम है उसके प्लेयर्स हो गए तो उनके प्लेयरों के हमारे पास बहुत ज़्यादा प्लेयरों के स्टैट्स अवेलेबल है। तो इनकी टीम से इंपॉर्टेंट प्लेयर के बारे में बात करें, बसीट इंपॉर्टेंट बनता है, ए एम एस बनता है, यहाँ पे सुरेश है, नैनार है, ऋषभ है, पेरियाल है, यहाँ पे निधीश है। तो ये सात प्लेयर आपके लिए एटलीस्ट इंपॉर्टेंट बनते हैं। इनमें से आपको एटलीस्ट चार से पाँच प्लेयर जरूर जरूर ट्राई करने ही करने हैं। देखो अब आते हैं एमटीसी की टीम के बारे में। भले ही इनकी टीम में मतलब ज़्यादा प्लेयर के स्टैट्स अवेलेबल अगर कंपेयर करोगे, उनकी टीम में भले ही कम प्लेयरों के स्टैट्स और कम खेले थे तो मार्च वाले टूर्नामेंट है, बट उनके प्लेयर के जितने प्लेयर्स है क्वालिटी प्लेयर्स है। बाकी ए नायर जो बात करें, इनके लिए खेला खेलेगा इस साल एमटीसी के लिए, यहाँ पे रॉयल्स के लिए खेला था मार्च वाले टूर्नामेंट में, इसने दो मैचेस में सिर्फ छः ही रन बनाए थे, तो कहीं ना कहीं उतना इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा। जे जमाल जो रॉयल्स के लिए खेला था, इसने बारह मैच में वन नाइन्टी नाइन बनाए थे। ये किसी मैच में ओपन करने आता था, किसी मैच में मिडिल ऑर्डर में आता था, तो कहीं ना कहीं हमारे लिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा जितना हमारे लिए अपोनेंट टीम के जो प्लेयर्स है वो इंपॉर्टेंट बन सकते हैं। अब के प्रसाद हमारे लिए इंपॉर्टेंट बन सकता है, इसका सिलेक्शन रेट आई थिंक नौ से दस परसेंट के आसपास है और ये रॉयल्स के लिए खेला था, बारह मैच में तीन सौ अस्सी रन बनाए थे, तो कहीं ना कहीं इसको पिक करना और इंपॉर्टेंट प्लेयर हमारे लिए बनता है यहाँ पे के प्रसाद। बाकी अगर बात करें आर कुन्ना कुन्नू कुन्नू मल के बारे में, ये स्टेट लेवल का प्लेयर है और ये केरला के लिए स्टेट लेवल पे खेलता है। छः मैच इसमें इक्यासी रन बनाए थे, कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं रही थी, इसको मैं रिकमेंड करूंगा ग्रैंड लीग के लिए।
एस रॉजर्स के बारे में बात करें, ये खेला था पैंथर्स के लिए, इसने 11 मैचेस में दो सौ चौवन रन बनाए थे उस टूर्नामेंट में और मार्च वाले में, जो कहीं ना कहीं देखोगे तो अच्छी परफॉर्मेंस इसने करी है। तो सचिन रॉजर्स हमारे लिए इंपॉर्टेंट बनता है। बाकी है अभिषेक मोहन, जो लॉयंस के लिए खेला था, 11 मैच में पैंसठ रन बनाए थे, बैटिंग से कुछ खास नहीं रहा, बट 11 मैचेस में 16 विकेट है, तो कहीं ना कहीं विकेट टेकर बॉलर है। अपनी टीम में आप पिक कर सकते हो, एज एन ऑलराउंडर आपकी टीम में परफॉर्मेंस कर सकता है। बैटिंग उतनी अच्छी नहीं पर बॉलिंग बहुत बढ़िया करता है। बाकी है ए जे अनंत कृष्णन, जो ईगल्स के लिए खेला था, 9 मैच में अट्ठावन रन और एक विकेट निकाला था, कुछ खास परफॉर्मेंस मुझे लगी नहीं तो इंपॉर्टेंट नहीं बनता। देन अतुल डायमंड करके एक प्लेयर जो रॉयल्स के लिए खेला था, इसने भी सिर्फ 11 मैच में इकहत्तर रन मारे और एक विकेट निकाला। तो ये दो प्लेयर्स के स्टैट्स तो अवेलेबल, पर ये दो प्लेयर इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, इनके स्टैट्स कुछ ज़्यादा बेटर नहीं है। बाकी सिजोमोन जोसेफ के बारे में बात करें, ये इंपॉर्टेंट बन सकता है। रॉयल्स के लिए खेला था, 7 मैच में बैटिंग से 40 रन मारे और 12 विकेट्स निकाले। ऑलराउंडर में दिया हुआ है तो मैं कहीं ना कहीं इसको लेके जाने वाला और हमारे लिए इंपॉर्टेंट बनने वाला है। बी सूर्या के बारे में बात करें, ये खेला टाइगर्स के लिए, 3 मैच में 23 रन बनाए, उतना इंपॉर्टेंट नहीं रहने वाला। वी राज आपको विकेट कीपिंग सेक्शन में विकेट मतलब विकेट कीपिंग करते नजर आ सकता है और शायद मैंने उसको विकेट कीपिंग करते हुए देखा था लास्ट टूर्नामेंट में। 12 मैचेस में एक सौ बयासी रन बनाए थे। परफॉर्मेंस कुछ ज़्यादा बढ़िया तो नहीं, बट ओके ओके रही है। ग्रैंड लीग की पिक बन सकता है। बाकी फैजल फनूस जो कि केरला के लिए स्टेट टीम में खेलता है, ये इंपॉर्टेंट बनेगा। 5 मैचेस में 7 विकेट्स ने लिए और इंपॉर्टेंट बॉलर बन जाता है और इसकी बॉलिंग बहुत अच्छी है फैजल फनूस की, टाइगर्स के लिए खेला था। वी चंद्रन 7 मैच उनतीस रन 3 विकेट, उतना इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा। वी सुरेश को ट्राई कर सकते हो, 10 मैच में 10 विकेट टीम के लिए निकाले हैं। बाकी जो प्लेयर्स हैं इनके प्लेयर्स स्टैट्स अवेलेबल नहीं है, जो बहुत ही कम प्लेयर्स इनके स्टैट्स अवेलेबल नहीं है। तो जो मेन फोकस रखना है आपको इन प्लेयरों पर रखना है। और इंपॉर्टेंट प्लेयरों के बारे में बात करें, जिसमें के प्रसाद बहुत इंपॉर्टेंट बनता है, रॉजर्स बनता है, मोहन बनता है, 3 प्लेयर हो गए। चौथा मैं बोलूँगा सिजोमन जोसेफ, पांचवा बोलूँगा मैं यहाँ पे राज, छठा बोलूँगा मैं यहाँ पे फनूस और सातवां बोलूँगा मैं यहाँ पे सुरेश। तो यहाँ पे 7 से 8 प्लेयर इनकी टीम के लगा लो यहाँ पे जमाल को मिला के, और 7 प्लेयर उनकी टीम के लगा लो। तो 15 में से एटलीस्ट आपको 11 प्लेयर पिक करने हैं, मैंने आपको बता दिया ये इंपॉर्टेंट बनते हैं आपके लिए। तो फिलहाल जो मैंने टीम करी है मेरे अकॉर्डिंग क्रिएट, मेरे अकॉर्डिंग ये ले सकते हैं सचिन और वी नयनार में से किसी एक को ले सकते हो। ग्रैंड लीग में आप ट्राई करना नयनार को, स्मॉल लीग में जा रहा हूँ सचिन के साथ, दोनों के स्टैट्स ऑलमोस्ट सेम है। बाकी ग्रैंड लीग की अगर एक टीम में बहुत रिस्क लेने का शौक है तो वी राज को ले सकते हो। तो ये 3 ही विकेट कीपर सेक्शन में प्लेयरों पर ध्यान रखना। इसने 12 मैच में दो सौ टू फोर्टी थ्री बनाए, इसने 11 मैच में टू फोर्टी टू बनाए, इसने 11 मैच में वन एट्टी टू बनाए। तो कहीं ना कहीं इन तीनों में अगर कंपेयर करोगे तो वी नाइन आर थोड़ा बेटर नजर आता है देन सचिन, देन यहाँ पे वी राज। बाकी आते हैं यहाँ पे बैटिंग सेक्शन में बसीत दस मैचेस, दस से ग्यारह मैचेस में साढ़े तीन सौ रन बनाए हैं। अतुल डायमंड सावरी इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा, शिवराज की स्टैट्स अवेलेबल नहीं है। और इस जमाल के 11 मैचेस में आई थिंक 199 के आसपास है, ठीक है, ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। कुन्नूमल के 6 मैच में इक्यासी है, तो उतना इंपॉर्टेंट स्टैट्स नहीं लगे। के प्रसाद हमारे लिए इंपॉर्टेंट बन सकता है, क्यों? क्योंकि इसके है 10 या 11 मैचेस में साढ़े तीन तीन सौ अस्सी रन, तो कहीं ना कहीं एक बड़ा प्लेयर हमारे पास बन जाता है ये।
और यहाँ पे लिया मैंने एस रॉजर्स को, जिसके स्टैट्स काफ़ी अच्छे, ग्यारह मैचेस में दो सौ चौवन रन के आसपास इसने स्कोर किया है। तो स्मॉल लीग में तीन सेव पे किए हैं। बाकी आपको ट्राई करना है ग्रैंड लीग में, आपको मैं रिकमेंड करूंगा जे जमाल को खासकर से। और ग्रैंड लीग में अगर बहुत ही ज़्यादा शौक है ग्रैंड लीग में रिस्क लेने का और ज़्यादा, क्योंकि स्टेट लेवल का प्लेयर है आर कुन्नुमल, तो उसको ट्राई कर सकते हो। बाकी ए मोहन है, सिजोमोन जोसेफ को लिया और ए बालन को लिया, जो कि अखिल एम एस करके प्लेयर प्लेयर है। बाकी अनंत कृष्ण के स्टैट्स उतने बेटर नहीं लगे मुझे, बाकी और कोई इतना इंपॉर्टेंट बनता नहीं है। बाकी ऋषभ को लिया नौ मैच सोलह विकेट, आठ मैच बारह विकेट, सात मैच दस विकेट, पाँच मैच सात विकेट फनूस। बाकी यहाँ पे दस मैचेस में दस विकेट लेके वी एस सुरेश है। बाबू उतना इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा। बाकी नीचे देखोगे तो चंद्रन सात मैच उनतीस रन तीन विकेट, उतना इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा। तो इन प्लेयरों पे मैंने फोकस रखा। कैप्टनसी में देख के जाऊंगा यहाँ पे ए मोहन को, क्योंकि विकेट टेकर बॉलर थोड़ी बहुत बैटिंग कर लेता है। वाइस कैप्टनसी आप इसको दे सकते हो, निधीश एमडी को दे सकते हो, ए ऋषभ को दे सकते हो, ए बालन को दे सकते हो। तो ये आपके पास कुछ वाइस कैप्टनसी के ऑप्शन है। कैप्टनसी मैं इसको दे के जा रहा हूँ। तो ये मेरी स्मॉल लीग की टेम्परेरी टीम मान के चलो मैंने आपको दे दी है ये। बाकी ग्रैंड लीग की टीम वन जो रहने वाली है, इसमें मैंने जस्ट एक चेंज किया, विकेट कीपर चेंज किया है। यहाँ पे मैंने बैटिंग में कोई चेंज नहीं करा, ऑलराउंडर में कोई चेंज नहीं किया, बॉलिंग में सिर्फ एक चेंज किया मैंने, वी एस सुरेश को ले लिया यहाँ पे फनूस की जगह। कैप्टनसी नीतीश को दिया, वाइस कैप्टनसी ऋषभ को दिया, दोनों wicket ball wicket taker bowlers. Grand league की टीम टू मैं वापस सचिन के साथ गया हूँ। यहाँ पे मैंने जमाल को पिक करा है। यहाँ मैंने कैप्टनसी दी है मोहन को ही वाइस कैप्टनसी इसको, और यहाँ पे फनूस को ट्राई करा और सुरेश को। आप एक टीम में सिजोमोन जोसेफ को वाइस कैप्टनसी दे सकते हो। तो फिलहाल एक स्मॉल लीग की टीम दी, दो ग्रैंड लीग की टीम मैंने आपको दे दिया। और ध्यान रख के चलना, टॉस के बाद ही मैं बोलूँगा इन्वेस्टमेंट कर सकते हो स्मॉल लीग में। बाकी टॉस से पहले वेट करेंगे। और फिलहाल दो ग्रैंड लीग की टीम तो ज्वाइन कर ही लो, चाहे बारिश आए या ना आए, दो ग्रैंड लीग की टीम तो जरूर खेलना, क्योंकि ग्रैंड लीग में पहले मैच में जीतने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। क्योंकि सेकंड मैच होगा तो फिर सब प्लेयरों को सब प्लेयर के बारे में पता चल जाएगा किस प्लेयर ने क्या करना है। बाकी पहला मैच इसलिए मैं रिकमेंड करूंगा दो ग्रैंड लीग की टीम जरूर डालना और ये वीडियो वाली टीम सेव करके रखना और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, क्योंकि फाइनल टीम आपको वही मिलेगी। तो उसका लिंक आपको वीडियो के नीचे मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल का सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे उस पर क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, then उसको ज्वाइन कर लेना। बाकी वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना, सब्सक्राइब का रेड बटन नीचे दिखाई दे रहा होगा उसको दबा देना और घंटी दबाना ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन और मैसेज आपको सबसे पहले आए जब भी वीडियो अपलोड करूँ। दोस्तों और फ्रेंड के साथ जरूर शेयर कर सकते हो। कमेंट में कोई भी क्वेश्चन पूछो मैं रिप्लाई करूंगा जब भी रीड करूंगा। और टेलीग्राम चैनल कैसे ज्वाइन करना, वीडियो के नीचे जहां कमेंट करते हो वहां टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे इस पर क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, then उसको ज्वाइन कर लेना है। तो मिलते हैं फिर फाइनल टीम के साथ टेलीग्राम पे। जय हिंद दोस्तों, बाय बाय।